Hello friends, welcome to the UPSC analyser. तो आज हम 12TH JUNE का INDIAN EXPRESS डिस्कस करेंगे। इसके अलावा आपको न्यूज़ के सारे नोट्स telegram channel पर मिल जाएंगे और मैं telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। So without wasting any further time let's start today's analysis. यहाँ पर फर्स्ट न्यूज़ है, no emergency use US FDA asks Bharat Biotech to obtain full approval. तो बेसिकली जो कोवैक्सीन है जो कि इंडिया ने बनाई थी, इंडिया में भारत बायोटेक ने बनाई थी, तो यूएस में उन्होंने अप्लाई किया था इमरजेंसी यूज़ के लिए, लेकिन यूएस का जो एफडीए उसने बोल दिया कि इमरजेंसी यूज़ अप्रूवल नहीं मिलेगा, आपको पूरा फुल अप्रूवल ही लेना पड़ेगा अपने सारे एफिकेसी डेटा सारे ट्रायल से दिखाने के बाद। ठीक है, तो अब हम ये न्यूज़ पढ़ते हैं। Bharat Biotech efforts to receive fast-tracked emergency approvals for Covaxin in the US have faced a setback, with the American drug regulator recommending that the vaccine be put through the process for a full authorization instead. ठीक है, तो अमेरिकन ड्रग रेगुलेटर ने ये बोला है कि आपको पूरा फुल ऑथराइजेशन से आना पड़ेगा, आपको कोई इमरजेंसी यूज अप्रूवल नहीं मिलेगा। However, the decision to not consider Covaxin for emergency use authorization in the US is unlikely to have any bearing on the WHO's ongoing review of the Indian COVID vaccine for emergency use listing. तो बेसिकली डब्ल्यू एच ओ भी ये रिव्यू कर रहा है कि जो इंडिया की कोविड वैक्सीन है कोवैक्सीन, उसको इमरजेंसी यूज लिस्टिंग के लिए यूज किया जा सकता है। अब यूएस ने ये डिसीजन लिया है जैसे एफडीए ने, तो डब्ल्यू एच ओ पर इस डिसीजन को कोई इंपैक्ट नहीं पड़ना चाहिए according to experts. It will also have no bearing on India's own vaccination programme. और बाकी इंडिया का जैसा वैक्सीनेशन प्रोग्राम चल रहा है कोवैक्सीन और कोविशील्ड, उसमें भी इस पर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। ऑक्यूजन जो कि भारत बायोटेक कोवैक्सीन का पार्टनर है यूएस में, तो इन लोगों ने अप्लाई किया था इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन के लिए, जो कि इन्हें मिला नहीं है, इन्हें फुल ऑथराइजेशन प्रोसेस से ही जाना पड़ेगा। अब हम नेक्स्ट न्यूज़ पे चलते हैं। France backs India asks G seven to lift export curbs on vaccine materials. तो इंडिया का बेसिकली ये कहना था जो मटीरियल चाहिए वैक्सीन को बनाने के लिए उसका एक्सपोर्ट होना चाहिए। जैसे यूएस ने बीच में बैन लगा दिया था वैक्सीन मटीरियल के एक्सपोर्ट पे, तो फ्रांस ने इंडिया का सपोर्ट किया जी सेवन में और ये बोला है कि जो वैक्सीन मटीरियल पे लिफ्ट है वो जी सेवन कंट्रीज को हटाने चाहिए। तो backing India's demand, French President Emmanuel Macron has called on G seven countries to lift restrictions on export of critical raw materials used in the production of COVID nineteen vaccines. ठीक है, उनका ये कहना है as we know there have been export bans from several G seven member countries which have blocked production in other countries. तो मिडिल इनकम कंट्रीज है, उसके बाद वो स्ट्रगल कर रहे हैं, उनके यहाँ वैक्सीन प्रोडक्शन नहीं हो रहा है, अगर जो जी सेवन कंट्रीज है वो कर लगा दे रहे हैं एक्सपोर्ट्स पे। ठीक है, अब हम नेक्स्ट न्यूज़ पर चलते हैं। गुजरात गवर्नमेंट प्रेजेस नरेगा। तो आपको मनरेगा स्कीम के बारे में पता होगा, तो गुजरात गवर्नमेंट ने इस, इसको प्रेस किया कि कैसे लाइफ सेवर उन लोगों के लिए साबित हुई जो कि माइग्रेंट्स थे, उनके पास कोई जॉब नहीं थी, तो उनको इसने जॉब प्रोवाइड की मनरेगा ने। तो अब हम थोड़ा पढ़ लेते हैं इसके बारे में कि गुजरात गवर्नमेंट का क्या कहना है। तो state government has hailed the Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Programme. तो आपको ये पता होगा जो मनरेगा में है उसमें बेसिकली अनस्किल्ड काम ही मिलता है, आप अनस्किल्ड वर्क ही कर सकते हो, उसमें स्किल्ड वर्क की कोई ज़रूरत नहीं होती, आपको अनस्किल्ड करने के लिए आप अलाउड हो, उसके अलावा रूरल हाउस होल्ड के लिए ही होने चाहिए। तो ये कुछ कंडीशंस होती है मनरेगा में अप्लाई करने के लिए। इसके अलावा आपको अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस भी मिलेगा अगर आपको पंद्रह दिन के अंदर काम नहीं मिल रहा है। तो the state government has hailed the Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act as a life saver for migrant workers who had to return to the villages in Gujarat following the COVID nineteen lockdown last year. The report also says that agriculture cushioned migrant workers and the government should prioritize agriculture as a solution to the crisis. तो बेसिकली गुजरात गवर्नमेंट का ये भी कहना है कि एग्रीकल्चर को प्रायोरिटाइज करना चाहिए अगर हम क्राइसिस को सॉल्व करना चाहते हैं। अब मनरेगा स्कीम जो थी वो 2006 में लॉन्च की गई थी by the Congress led UPA. अब इसको सोल्यूशन माना जा रहा है पोस्ट कोविड रूरल रिकवरी के लिए, क्योंकि वहाँ पे रूरल में एरिया में बहुत ज़्यादा डिस्ट्रेस हो गया, लोगों की नौकरियाँ चली गई क्योंकि वो माइग्रेंट थे। वो अब जैसे दिल्ली, मुंबई इन शहरों में काम करते थे, वो अपने गाँव वापस आ गए तो उनको गाँव में काम तो कुछ चाहिए ना, तो उसके लिए मनरेगा बहुत लाइफ सेवर साबित हुई है। तो ये वाली चीज़ है। अब उनका ये भी कहना है कि हमें इसमें स्किल मैपिंग भी इंक्लूड करनी चाहिए, लॉन्ग टर्म रिस्क कवरेज भी इंक्लूड करनी चाहिए और इनकम इंश्योरेंस भी इंक्लूड करनी चाहिए। अब हम आगे चलते हैं। यहाँ पर है brooms threats rumours Bihar Tika Express runs into hurdles. अब बेसिकली लोगों में वैक्सीन हेजिटेंसी होती है, उन्हें लगता है कि वैक्सीन लगवाने से कुछ हो सकता है, जैसे विमेन को ऐसा लग रहा है कि वो स्टेराइल हो जाएंगी आफ्टर वैक्सीनेशन, तो उसके लिए बिहार में देखा जा रहा है कि बहुत एक गांव है वहाँ पे बहुत कम लोग वैक्सीनेट होना चाह रहे हैं, वहाँ पे लोग वैक्सीनेट होना चाह ही नहीं रहे। तो टीका एक्सप्रेस ड्राइव जो कि लॉन्च की गई थी by the chief minister Nitish Kumar on June third is making slower progress than the Bihar government perhaps expected. ठीक है, तो बिहार में टीका एक्सप्रेस कैंपेन शुरू किया गया था कि लोगों को बहुत तेज़ी से वैक्सीनेट किया जाए, लेकिन टीका एक्सप्रेस को बहुत ज़्यादा हर्डल्स देखने को मिल रहे हैं क्योंकि लोगों में बहुत ज़्यादा वैक्सीन हेजिटेंसी, लोग वैक्सीन लगवाना ही नहीं चाह रहे हैं। Often they are being forced to return without managing to vaccinate anyone despite putting in hours at a spot. Under the exercise, 839 vehicles, जिसमें से 21 खुद सीएम ने लॉन्च की थी, have spread out across the state with health officials, auxiliary nurse, midwives, ASHA and Anganwadi workers, UNICEF and Care India activists on board, along with local influencers such as Mukhiya, Sarpanch, PDS dealers, imams, priest. मतलब इन सब का भी यूज़ किया गया है, जैसे फॉर एग्जाम्पल सरपंच, मुखिया। लेकिन उसके बाद ही हम देख रहे हैं कि वहाँ पे लोग ज़्यादा वैक्सीन नहीं लगा रहे हैं। जू, जून 9 तक लगभग 60 लाख पीपल हैं, 3.19 करोड़ से लगभग 18% जो कि 45 उम्र से ज़्यादा है, उनको वैक्सीनेट किया जा चुका है। और टोटल नंबर बिहार में अभी जितना वैक्सीनेट हो गया है वो 1.14 करोड़ है। अब उसके बाद जैसे ना Laxmipur village the health team was chased away with the broom, जैसे लोग उनके झाड़ू से उनके पीछे भाग रहे हैं, उनको वैक्सीन नहीं लगवाने दे रहे हैं। तो at another place the wife of a man standing in the queue to get vaccinated took along away when we are actually ill. अब एक सस्पिशन इस वजह से भी है कि जब लोगों को कोरोना वायरस था तब तो उनको हेल्थ फैसिलिटीज मिली नहीं, अब उन्हें लग रहा है कि अब उन्हें कुछ नहीं है तो ये लोग क्यों आ गए वैक्सीन लगवाने, जब हमें जरूरत थी इनकी तब तो ये आए नहीं। तो लोग वैसे भी सस्पिशियस हो गए हैं कि अब ये ज़रूर हमारे अंदर कुछ ऐसा करना चाह रहे हैं। तो when we are actually ill none of these health workers turns up to give us medicine. ठीक है, जब हम बीमार थे तब तो ये हमें आए नहीं दवा देने, now that we are fine, अब हम ठीक हैं तो ये हमें इंजेक्शन लगाने आ गए, तो ये जानबूझ के हमारे साथ कुछ कर रहे हैं। तो लोगों को ये लग रहा है कि हम नेचुरल डेथ मर जाएंगे तो डिजास्टर से मर जाएंगे, पर कोरोना वायरस से तो बिल्कुल नहीं मरना चाहते हैं वैक्सीन लगवा के। ठीक है, अब हम नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। सेकंड पेज पे कोई भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं, फर्स्ट का ही एक्सटेंशन है। आगे चलते हैं हम।
यहाँ पर यह कि पुलिस ने रिवाइज कर दी maximum speed limit for all vehicle on high highways और फ्लाईओवर्स। तो बेसिकली दिल्ली पुलिस ने ये ऐसा इसलिए किया ताकि जो एक्सीडेंट्स हो वो कम हो सके। तो अब इसमें हम देखते हैं जो मैक्सिमम स्पीड लिमिट है for cars, jeeps and taxis that fall under the M one category, वो सत्तर से ज़्यादा स्पीड पर नहीं चल सकती हाईवेज पे। And roads like the Noida toll road और बाकी जो रोड्स हैं वहाँ पे सत्तर से ज़्यादा स्पीड नहीं की जा सकती। इसके अलावा जो बहुत इंपॉर्टेंट है, और R T L roads, these vehicles can't go at speeds beyond fifty kilometre per hour. अगर आर टी एल रोड है तो वहाँ पे फिफ्टी किलोमीटर से ऊपर नहीं। टू व्हीलर्स के लिए ये स्पीड लगभग पचास साठ किलोमीटर है, नेशनल हाईवेज पे सत्तर किलोमीटर, टू व्हीलर्स के लिए सिक्सटी किलोमीटर पर आवर है, ठीक है। तो ऐसा इसलिए किया गया ताकि एक्सीडेंट जो हाईवेज पे होते हैं वो ना हो, अगर कम स्पीड पर गाड़ी होगी तो एक्सीडेंट अपने आप ही नहीं होंगे। अब नेक्स्ट पर चलते हैं। आज रशिया का नेशनल डे है, तो रशिया और इंडिया के टाइज कैसे हैं, तो उस पर एक आर्टिकल आया, हम डिस्कस कर लेते हैं। The contemporary Russia Russian Indian relationship has got many characteristic, जैसे कि कॉम्प्रहेंसिव है, यूनिक है, कोहेरेंट है, trusted, encompassing all possible areas of cooperation. मतलब हम हर एरिया में कोऑपरेट करते हैं, हेल्थ का एरिया और डिफेंस का एरिया, हर एरिया में हमारा कोऑपरेशन है इंडिया और रशिया का बहुत अच्छा। अब हम देखते हैं जैसे क्या क्या किया इंडिया ने। अभी स्पुतनिक फाइव जो कि रशिया की वैक्सीन है, अब इंडिया में भी उसका मास प्रोडक्शन शुरू हो रहा है, ठीक है। तो ये हमारा एक कोऑपरेशन का एरिया है। उसके अलावा the level and quality of our mutual support makes us particularly proud. जैसे दो हज़ार बीस में इंडिया ने भी बहुत सारी वाइटल मेडिसिन रशिया को दी थी एक्सेप्शनल बेसिस पे। उसके बाद देखा जाए तो रशिया जो है अभी इंडिया में सेकेंड वेव कोविड की बहुत पैंडेमिक था, तो उसके बाद रशिया ने बहुत ज़्यादा हेल्प की इंडिया को, ठीक है, सेकेंड वेव में। Russian Indian dialogue is ever expanding, और रशिया इंडिया डायलॉग धीरे धीरे हर बार एक्सपेंड ही हो रहा है। It reflects growing interest to promote diversified economic and connectivity interaction, vibrant people to people ties. इसके अलावा पीपल टू पीपल टाइज भी बढ़ रही, लोग एक दूसरे में कल्चरल एक्सचेंजेस हो रहे हैं, and solid international coordination. Following the decisions of the twentieth jubilee Vladivostok summit in दो हज़ार उन्नीस, अब व्लादिवोस्टॉक समिट दो हज़ार उन्नीस में हुई थी, जिसमें बोथ साइड ने बोला था जो रशिया का फार ईस्ट एरिया, जो ज़्यादा अभी वहाँ पर इन्वेस्टमेंट नहीं है और ज़्यादा उसको नेचुरल रिसोर्सेज उसमें बहुत ज़्यादा, लेकिन उससे ज़्यादा एक्सप्लोर नहीं किया गया आर्कटिक रीजन को, तो अब इंडिया ने बोला कि वो भी कोऑपरेट करेगा रशिया के साथ, जो रशिया का फार रीजन है उसको एक्सप्लोर करने के लिए। We are doing feasibility study for the Vladivostok Chennai direct maritime sea route. तो बेसिकली वो इस बात भी स्टडी कर रहे हैं कि जो रशिया का व्लादिवोस्टॉक है उसको क्या चेन्नई के साथ डायरेक्टली कनेक्ट किया जा सकता है मैरीटाइम सी रूट के द्वारा। इसके अलावा north south international transport corridor project भी बन रहा है, जो कि फोकस करेगा जो ट्रेड बैरियर्स हैं रशिया और इंडिया में वो खत्म होते खत्म हो, and finalising an updated investment protection agreement. उसके अलावा एक एफ टी ए डायलॉग भी करने की कोशिश की जा रही है between the Eurasian Economic Union and India is also going on. Advanced cooperation can be observed in advance cooperation कौन कौन से एरिया में, तो बेसिकली सारे कंट्रीज में सेम ही एरिया में होता है, जैसे कि metallurgy, petrochemicals, gas fuel, fuel, railways, inland water infrastructure, ship, civil ship building and pharmaceuticals. तो बेसिकली किसी भी कंट्री के साथ बायलेटरल रिलेशंस लिखने के लिए आए तो यही सारे पॉइंट्स कोट किए जाते हैं। As of now Russia is the only foreign country which is in practical terms involve in the Indian nuclear power sector. तो इंडियन न्यूक्लियर पावर सेक्टर में रशिया एक ओनली कंट्री जो कि प्रैक्टिकल सेक्टर, प्रैक्टिकल टर्म्स में इन्वॉल्व है। तो रशिया ने जो डिजाइन किया है वो जो कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट है तमिलनाडु में, वो रशिया ने ही डिजाइन किया है। इसके अलावा रशिया और इंडिया ने सक्सेसफुली इंप्लीमेंट किया है रूपर nuclear power project in Bangladesh. तो आप ये दोनों पावर प्रोजेक्ट याद रख सकते हैं, कुडनकुलम जो कि इंडिया में, तमिलनाडु में, दूसरा रूपपुर जो कि बांग्लादेश में। Shared intentions drivers to the joint development of the large hydrocarbon fields in the long term oil and gas supplies to India. ठीक है, बाकी रशिया फार ईस्ट और आर्कटिक जोन, वहाँ पे वॉस्टोक ऑयल में भी इंडिया की कंपनीज हैं जो कि पार्टिसिपेट कर रही हैं। In the sphere of space and space technologies, अब स्पेस और स्पेस टेक्नोलॉजी में जो रशिया का सैटेलाइट नेविगेशन सिस्टम है ग्लोनेस और इंडिया का है नाविक, तो बेसिकली वो दोनों भी कोऑपरेट कर रहे हैं। तो आप ये याद, याद रख सकते हैं कि रशिया का कौन सा नेविगेशन सिस्टम है, इंडिया का क्या है, तो उनका ग्लोनास है और हमारा नाविक है। इसके आ-, आगे हम नेक्स्ट पेज पर पढ़ते हैं। Because of the pandemic, अब पैंडेमिक की वजह से जो बायलेटरल ट्रेड है इंडिया और रशिया में वो बहुत कम हो गया 2020 में, लगभग डिक्रीज हो गया 17.6% से। लेकिन उम्मीद की जा रही है कि 2025 तक ये वापस से ट्रैक पे आ जाएगा, 30 बिलियन डॉलर का लगभग म्यूचुअल ट्रेड हो जाएगा। दो एक कंट्रीज बहुत ज़्यादा जॉइंट एक्सरसाइज करते हैं, for example Indra as well as international army games, parades and sports competitions are being conducted regularly. अब even long before the programme, अब इंडिया में मेक इन इंडिया तो, अ, जब मोदी गवर्नमेंट आई तब शुरू हुआ, लेकिन उससे पहले भी licence, manufacturing and maintenance of a wide range of arms and defence equipment चल रहा था। Today Russia remains the only foreign country to share sophisticated defence technologies with India. जैसे कि, अ, दोनों कंट्रीज वर्क कर रहे हैं implementation of the intergovernmental agreement on the joint development and production of the military equipment. जो मिलिट्री इक्विपमेंट है वो इंडिया में ही बनाए जा सकते हैं, उसके स्पेयर पार्ट्स इंडिया में ही बनाए जा सके ताकि मेक इन इंडिया प्रमोट हो। ठीक है, अमंग द लैंडमार्क इनिशिएटिव जो कि इंडिया और रशिया में, तो एस फोर हंड्रेड जो कि हम रशिया से ले रहे हैं, यूएस ये भी थ्रेट कर रहा है कि हम पे सैंक्शंस लगा देगा, लेकिन उसके बाद भी हमने अपनी डील कायम रखी है कि हम एस फोर हंड्रेड रशिया के साथ ले रहे हैं। इसके अलावा जो project one one three five six frigates है, joint production K A two two six T helicopters का कर रहे हैं, ए के two zero three assault rifles का। तो अब ये सारी चीज़ें याद रख सकते हैं, इंद्रा और S four hundred, project eleven three five six frigates. ठीक है, और कहाँ कहाँ पे कोऑपरेशन है? अब currently India Indian chairship in BRICS is successfully ensuring continuity in supporting global efforts. तो अभी BRICS Brazil, Russia, India, China, South Africa का जो ग्रुप है तो उसकी चेयरमैनशिप अभी इंडिया के पास है। ठीक है, तो वहाँ पर भी हम देख सकते हैं कि कैसे मल्टीलेटरल सिस्टम को रिफॉर्म किया जाए या फिर स्ट्रैटेजिक स्टेबिलिटी लाई जाए। G twenty, W T O, other forum में भी हमारा कोऑर्डिनेशन अच्छा है। ब्रिक्स पार्टनरशिप भी वेल डिजाइन की गई है कि कैसे कोविड नाइन्टीन से हमें लड़ना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो आप कुछ पॉइंट्स याद रख सकते हैं रशिया इंडिया के रिलेशन के बारे में। अब ब्रह्मोस, तो ब्रह्मोस इंडिया रशिया कोलैबोरेशन के द्वारा ही बनी थी। अब हम ब्रह्मोस के बारे में कुछ जान लेते हैं। BrahMos has emerged as one of the vital assets in the Indian arsenal. ठीक है, सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है जो कि इंडियन आर्म्ड फोर्स को एक अच्छी सी पावर देती है ताकि वो मॉडर्न वॉरफेयर में किसी भी एनिमी को मार गिरा सकें। The system's advanced and powerful capabilities have not only augmented Indian military strength but also rendered it a highly desirable. तो ब्रह्मोस क्या है? सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है जो कि इंडियन आर्म्ड फोर्सेस को बहुत ज़्यादा ताकत देती है मॉडर्न वॉरफेयर में। The projectile can be best described as the fusion of towering scientific minds of India and Russia. तो इंडिया और रशिया ने दोनों का ही प्रोजेक्ट बोल सकते हैं इसे, जिसने एक वर्ल्ड क्लास वेपन सिस्टम बनाया। Research and development to build BrahMos commenced in the late nineties. अब ब्रह्मोस किसने किसने बनाया? तो ब्रह्मोस इंडिया में डीआरडीओ ने बनाया है, defence research and development organisation, और रशियाज एनपीओ मशीनोस्ट्रोयेनिया ने बनाया। ठीक है, तो इन दोनों ने मिलकर बनाया है ब्रह्मोस मिसाइल। और ब्रह्मोस की वेलोसिटी इतनी ज़्यादा होती है कि इसे कोई surface to air missile intercept ही नहीं कर सकती है।
उसके अलावा जो ऑपरेशनलाइजेशन है Sukhoi S S U thirty M K I equipped with BrahMos तो उसे भी ब्रह्मोस के साथ इक्विप किया गया सुखोई को तो ये सारी चीज़ें ताकि इंडियन ओशन रीजन को प्रोटेक्ट किया जा सके। अब हम नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। यहाँ पे कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है, ये कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड है सारा। यहाँ पर गवर्नमेंट ने लॉन्च किया एक online module to track enrol kids out of school. तो कुछ बच्चे कोविड के चलते स्कूल से बाहर हो गए तो उनको वापस एनरोलमेंट करने के लिए ये लॉन्च किया जा रहा है। तो ministry of education Friday launch an online module to compile data on out of school children के कौन से बच्चे ऐसे हैं जो आउट ऑफ स्कूल चले गए हैं और उनका ताकि एडमिशन कराया जा सके जो भी six to fourteen age group में है, ठीक है। उसके लिए एक पोर्टल है Prabandh portal. Accordingly, the Department of School Education and Literacy developed an online module for compiling out of school children and data identified by each state, जो कि प्रबंध पोर्टल है। अब जो एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स प्रोग्राम है इंडिया का, बेसिकली वो इसलिए है कि जो डिस्ट्रिक्ट से बहुत पीछे रह गए उनका अच्छे से डेवलपमेंट करने के लिए। तो यूएन बॉडी ने इसे अपलॉड किया है कि ये बहुत अच्छा प्रोग्राम है, तो अब हम इसके बारे में जान लेते हैं। तो United Nations Development Programme has lauded the centre's aspirational district programme, ठीक है। और उनका बोलना है कि यूएन का बेसिकली ये कहना है कि ऐसा प्रोग्राम है ताकि जिससे रीजनल डिस्पैरिटीज दूर हो सकती हैं, क्योंकि हम देखते हैं कि कुछ एरियाज तो बहुत डेवलप है पर कुछ एरियाज कुछ ज़्यादा ही अंडर डेवलप है, तो ये रीजनल डिस्पैरिटी को हटाने के लिए ये प्रोग्राम लॉन्च किया गया था। Overall ADP is a very successful model of local area development, ठीक है। और ये जो एसडीजी का एक गोल है कि लीव नो वन बिहाइंड, कि कोई भी पीछे नहीं छूटना चाहिए डेवलपमेंट में, तो ये उसको अलाइन भी करता है। The report aspirational district programmes and appraisal, ठीक है, ये रिपोर्ट थी, ये प्लेस की गई थी और एक एक सौ बारह डिस्ट्रिक्ट्स में लॉन्च किया गया था, अट्ठाईस स्टेट्स में जनवरी 2018 में। अब सिलगर ट्राइबल्स, तो सिलगर ट्राइबल्स कहाँ के रहने वाले हैं? तो छत्तीसगढ़ सुकमा डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले हैं, ठीक है। तो ये बेसिकली प्रोटेस्ट कर रहे थे छत्तीसगढ़ सुकमा डिस्ट्रिक्ट सिलगर ट्राइबल्स, ठीक है, सिलगर ट्राइबल्स का वो याद रख सकते हैं। अब हम ये पढ़ेंगे new chapter, new charter basically. तो न्यू अटलांटिक चार्टर है, अब वो वापस से साइन किया जाएगा। तो US president Joe Biden began his eight day long European tour by signing a new Atlantic charter with the British prime minister Boris Johnson, ठीक है। बेसिकली वो ये रिफॉर्म कर रहे हैं कि जो एंग्लो अमेरिकन का फेथ है डेमोक्रेटिक वैल्यूज में वो अभी तक है। The charter promises to work closely with all democratic partners in resolving contemporary global problems. तो बेसिकली इस चार्टर के थ्रू उन्होंने ये बोला है कि सारे डेमोक्रेटिक पार्टनर्स मिलके जो भी कंटेम्प्रेरी ग्लोबल प्रॉब्लम्स है उसको दूर करने की कोशिश करेंगे। The Biden Johnson declaration is a reprise of the Atlantic Charter signed by the two of their war time predecessors, ठीक है, President Franklin Roosevelt and prime minister Winston Churchill. तो ये इससे पहले अटलांटिक चार्टर जो था वो पहले के प्राइम मिनिस्टर ने साइन किया था, तो अभी हम देख रहे हैं कि जो बाइडन है, जो बाइडन और बोरिस जॉनसन, इन लोगों ने साइन किया। Eighty years ago the Atlantic Charter provide the basis for the construction of a new global order. तो अस्सी साल पहले से साइन किया गया था कि न्यू ग्लोबल ऑर्डर शुरू हो रहा after the second world war, ठीक है। The new Atlantic Charter is based on the conviction that the West needs to reboot itself to cope with the rise of authoritarian powers. अब न्यू अटलांटिक चार्टर में क्या लिखा है, जो वेस्ट है उसको रिबूट करना है अपने, अपने को, क्यों कोप करने के लिए, जैसे ऑथोरिटेरियन पावर्स है जैसे चाइना, इसके अलावा जो डिवास्टेटिंग इफेक्ट्स है पैंडेमिक का। तो बेसिकली इनका मेन तीन एम है, चाइना, कोरोना वायरस और क्लाइमेट चेंज को कैसे टैकल करना है, ठीक है।
After four years of Donald Trump the deeply disturbed US relations तो अभी ये देखा जा रहा है कि जैसे जो बाइडन का टूर चल रहा है यूरोप के कंट्रीज़ में जा रहे हैं तो अमेरिका इज़ बैक उनका स्लोगन भी है तो ये सारी चीज़ें देखने को मिल रही हैं कि हाँ अब उनकी यूरोप के साथ अच्छे रिलेशंस बन रहे हैं। द कॉर्नवॉल कंसेंसस तो बेसिकली जी सेवन समिट हो रही है कॉर्नवॉल में तो बेसिकली ऑथर का ये कहना है कि हो सकता है वॉशिंगटन कंसेंसस को रिप्लेस करके अब कुछ कॉर्नवॉल कंसेंसस जैसा आ जाए। The summit is of unusual historical interest after the Donald Trump years there has palpable relief that the summit has both an air of normalcy ये खास इंपॉर्टेंट नहीं है। इसके अलावा there has been much discussion कि एक मिनिमम कॉर्पोरेट टैक्सेशन लाया जाएगा ताकि जो टैक्स हेवन कंट्रीज़ का यूज़ करते हैं कॉर्पोरेट्स वो उसका ना कर पाए और बेसिकली सारी कंट्रीज़ को टैक्स मिल पाए। अब तीन चीज़ों को डिफाइन करने की बात की but the summit also seeks to redefine the broader relationship between states and markets तो स्टेट और मार्केट्स को कैसे उनकी रिलेशनशिप को रीडिफाइन करना? पहला first to simplify somewhat states are reasserting control over the terms on which market operate तो पहली बात यह है, ये सिंप्लीफाई करना, जो स्टेट है वो अपना कंट्रोल वापस से रीअसर्ट कर रही है मार्केट जिस एरिया में ऑपरेट करते हैं उसमें। New liberalism is an unwieldy and imprecise term but it did convey the idea that state should follow where the market leads ठीक है? न्यू लिबरलिज्म एक बहुत ही अनविल्डी और इम्प्रिसाइज टर्म है, लेकिन इससे ये पता चलता है, ये ये आइडिया कन्वे करते हैं कि स्टेट वहाँ पर ही फॉलो करता है जहाँ पे मार्केट लीड करता है, और step in only when there is a market failure और स्टेट तभी स्टेप इन करता है जब मार्केट फेलियर हो जाता है, ठीक है? Think of the phrase the market will discipline states ठीक है? That was routinely used the account of the relationship between states and the markets had four deleterious consequences जैसे कि misleading picture of what economy is vibrant ठीक है? जैसे कि लॉस ऑफ़ कलेक्टिव कंट्रोल हो जाता है over economic future great inequality हो जाती है सम फील्ड्स टेक्नोलॉजी में तो बहुत ही ज़्यादा इनइक्वालिटी हो जाती है। उसके अलावा सेकंड क्या बोलता है ऑथर सेकंड ये बोल रहे हैं author at one level these groups were something like the political steering जैसे जी सेवन और जी ट्वेंटी से ज़्यादातर पॉलिटिकल स्टेयरिंग जैसे हैं ग्लोबल कैपिटलिज्म के लिए। आयरॉनिकली जो मोस्ट यूजफुल पॉलिटिकल रोल्स है फाइनेंशियल क्राइसिस में सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती पॉलिटिकल रोल्स की when global financial coordination was required ठीक है? जैसे 2008 की ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस आई थी तो वहाँ पे ग्लोबल फाइनेंशियल कोऑपरेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। In short they picked up the pieces after private risk taking had inflicted damage on the global economy ठीक है? तो ये तब चीज़ों को जोड़ने की कोशिश करते हैं जब चीज़ें खराब हो चुकी होती है but there was relatively little attention to the systematic vulnerabilities लेकिन उससे पहले जो वल्नरेबिलिटीज होती है, उसे दूर करने की कोशिश नहीं करते। जब एक बार चीज़ हो जाती है, उसके बाद ये सोचते हैं कि अब इसे कैसे सही किया जाए, ठीक है? तो इस पर भी ध्यान देना चाहिए कि क्या वल्नरेबिलिटीज हैं ग्लोबलाइजेशन की वजह से। उसके बाद तीसरी चीज़ क्या है? Geopolitical context there are two geopolitical cold wars that cast a shadow on the G seven even if they are not explicitly named ठीक है? फ़र्स्ट ऑफ़ कोर्स चाइना ठीक है? चाइना ने कैसे ग्लोबल इकोनॉमिक ऑर्डर जैसे बोला जाता है कि चाइना ऑथोरिटेटिव है और हेजेमोनिक है ये but in the context of rising geopolitical tension with China greater coordination and unity of purpose among the G seven will become more important तो अब चाइना जैसे जैसे राइज हो रहा है तो जी सेवन कंट्रीज़ के बीच में कॉपरेशन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दूसरा ये है more diffuse threat of authoritarian disruption ठीक है? जैसे कि स्टेट्स है रशिया बेलारूस ठीक है? तो यहाँ पे ऑथोरिटेरियन डिस्ट्रप्शन की बातें हैं तो ये आर्टिकल है। नेक्स्ट ऑथर ने ये बोला इस लॉ में कि सिडिशन क्यों जाना चाहिए? क्यों आज के देश में इंडिया जैसे देश में अब सिडिशन की ज़रूरत नहीं है? तो रिसेंट सुप्रीम कोर्ट डिसीज़न ने सिडिशन चार्जेस क्वॉश कर दिए थे, जो कि विनोद दुआ जर्नलिस्ट है उनके अगेंस्ट ठीक है?
अभी ये देखा गया 2014 से जो सिडिशन केसेस हैं वो बहुत ज़्यादा लोगों पर डाले जा रहे हैं। शार्प स्पाइक देखी गई जब से नरेंद्र मोदी का रिजीम आया है, repressive approach to dissent and criticism of the government. तो कोई भी डिसेंट या क्रिटिसिज्म करता है गवर्नमेंट का तो उसे शांत कराने की कोशिश की जाती है। The law has been turn into a weapon to suppress people's legitimate and constitutional guaranteed right to protest. तो बेसिकली ऑथर का ये कहना है जैसे ही लोग प्रोटेस्ट करना चाहते हैं तो उनकी आवाज़ दबा दी जाती है सिडिशन का चार्ज लगाकर उनके ऊपर। एक रिपोर्ट आई थी फ्रीडम हाउस की जिसमें बोला गया था फ्रीडम इन द वर्ल्ड 2021, जिसमें ये बोला गया था जो इंडिया की डेमोक्रेसी वो धीरे धीरे फ्री कंट्री से पार्शली फ्री कंट्री हो गया, उसे डाउनग्रेड कर दी उसकी ranking. One of the reason downgrade country की रैंकिंग होने के पीछे था सिडिशन केसेस जो कि डिसेंटर्स के अगेंस्ट लगाए जा रहे थे। इसके अलावा the prime minister of India ridicule the people agitating. जैसे आपको पता होगा कि पार्लियामेंट में प्राइम मिनिस्टर ने ये बोल दिया था ये जो क्रिटिसिज्म करते हैं आंदोलन जीबीज हैं तो ठीक है, तो ऑथर ने बोला है कि जो हमारे फोर फादर्स हैं जैसे बी आर अंबेडकर, उन्होंने ये स्लोगन रेज किया था एजुकेट, एजिटेट एंड ऑर्गेनाइज, ठीक है। तो ये स्लोगन बेसिकली लोगों को ताकत देता है कि आपको मासेस को मोबिलाइज करना है कैसे सोशल इकोनॉमिक जस्टिस के लिए। फिर ऐसे उन लोगों पर सिडिशन लगा दिया जाए तो, तो फिर ये हमारे फ्रीडम प्रिंसिपल को ही वॉलेट करता है। The rampant use of the sedition law by the BJP regime recalls the colonial era. तो बेसिकली ऑथर ने कंपेयर किया है जैसे ब्रिटिशर्स लगाते थे सिडिशन वैसे ही आज भी लगाया जा रहा है आज की गवर्नमेंट के द्वारा। Colonial administrators use sedition to lock up people who criticise the British policies. यहाँ तक कि सिडिशन उनके अगेंस्ट भी लगाया गया था जो हमारे फ्रीडम फाइटर्स है जैसे कि Lokmanya Tilak, Mahatma Gandhi, Jawaharlal Nehru, Bhagat Singh and countless communist, ठीक है, कि ये इन्होंने सेडिशियस स्पीच दे दी है। ब्रिटेन ने हमारे लॉ बुक में इस को लेकर आए थे वो सिडिशन, यहाँ तक कि ब्रिटेन ने अपने यहाँ इस लॉ को बहुत पहले अबॉलिश कर दिया, लेकिन इंडिया में आज तक ये लॉ चल रहा है। यहाँ तक कि आईपीसी में कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली एग्री भी नहीं हुई थी कि सिडिशन को हमें इंक्लूड करना चाहिए, उसके बाद भी आईपीसी में सिडिशन आज तक है। ऑथर ने बोला कि उन्होंने बिल एक इंट्रोड्यूस किया था राज्यसभा में कि सिडिशन को अबॉलिश कर देना चाहिए, लेकिन उसके बाद भी सिडिशन अबॉलिश नहीं हुआ था। 2018 में लॉ कमीशन ने भी बोला था सिडिशन को अबॉलिश कर देना चाहिए, लेकिन उसके बाद भी सिडिशन आज तक है। ऑथर का बेसिकली ये कहना है कि जो गवर्नमेंट उसके पास बहुत सारी चीज़ें हैं जिसका वो यूज़ करके ऐसे लोगों से डील कर सकते हैं, लेकिन सिडिशन नहीं होना चाहिए, ठीक है। ऐसे बहुत सारे लॉज हैं जिससे आप डील कर सकते हो, but sedition is not that law जिससे डील करना चाहिए। अब हम नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। इस पर खास कुछ है नहीं इस आर्टिकल में। यहाँ पे है कि health has to be elevated as a human right not charity for the migrants, ठीक है। तो हेल्थ ऐसे देखनी चाहिए कि एक इंसान का हक है, ऐसे नहीं कि उसे सिर्फ दान में दे दिया गया। फॉर एग्जाम्पल उन्होंने ये बोला था कि जैसे अब स्टेट्स, अगर वो स्टेट्स ये बोलते कि हम अपने रेसिडेंट को कोविड वैक्सीन देंगे, ठीक है, तो उनका क्या होगा जो वहाँ पर दूर से दूसरे स्टेट से आ रहे हैं वहाँ पर नौकरी करने, ठीक है, वहाँ पे काम की तलाश में, तो हेल्थ को एक बेसिक राइट बना देना चाहिए सबके लिए। तो citing the recent announcement by the prime minister Narendra Modi on central taking charge of the COVID-19 vaccination nationwide, Professor K. Srinath Reddy, President of the Public Health Foundation of India, spoke about a possible hurdle migrant workers could have faced otherwise. What if Chief Ministers has said that they will spend state only on the citizens? ठीक है, the bona fide residents. What happens to the migrants? तो माइग्रेंट्स के लिए क्या होगा? तो ये बेसिकली उनका बोलना है। अब हम आगे चलते हैं। अब जी सेवन मीटिंग में क्या क्या देखने को मिल सकता है?
तो जी सेवन में कौन कौन से थे? तो US UK France Germany Italy Canada Japan ठीक है? तो सात कंट्रीज़ हैं। यूके को करंटली प्रेसिडेंसी मिल रखी है और उसने चार कंट्रीज़ को और बुलाया था। तो वो कौन कौन से कंट्रीज़ थे? India along with Australia South Korea and South Africa guest countries बुलाए गए थे। थीम क्या था इस बार का? तो बिल्ड बैक बेटर ठीक है? यूके ने बेसिकली चार प्रायोरिटी एरियाज़ दिए हैं, जिसमें है कि ग्लोबल रिकवरी को कैसे लीड करना है, इसके अलावा कैसे रेजिलियंट होना against future pandemic promoting future prosperity by championing free and fair trade इसके अलावा क्लाइमेट चेंज को कैसे डील करना है शेयर्ड वैल्यूज ओपन सोसाइटीज को कैसे चैंपियन करना है इसके कॉज को। 2014 से ये दूसरी बार है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर पार्टिसिपेट करेंगे जी सेवन मीटिंग में, ठीक है? इंडिया को जी सेवन मीटिंग में फ्रेंच ने भी इससे पहले बुलाया था फ्रेंच प्रेसिडेंसी जब थी तब भी इंडिया को बुलाया गया था बी आर समिट में एज अ गुडविल पार्टनर अब उसके बाद during prime minister Manmohan Singh tenure India ने लगभग जी एट समिट पाँच बार अटेंड की थी। पहले जी एट था, अब जी सेवन हो गया। तो जी एट से जी सेवन इसलिए हो गया क्योंकि रशिया को वहाँ से निकाल दिया गया था, क्योंकि रशिया ने क्रीमिया का एनेक्सेशन कर लिया तो उसके बाद जी एट को जी सेवन कर दिया गया था, ठीक है? यूके ने इंडिया को इसमें इन्वाइट किया। इससे पहले जो यूएस प्रेसिडेंट थे डोनाल्ड ट्रंप, उनका ये कहना था कि जी सेवन बहुत ही आउटडेटेड ग्रुप हो गया, अब इसे जी टेन या जी इलेवन बनाने की जरूरत है। ऑस्ट्रेलिया, साउथ कोरिया, रशिया जैसे कंट्रीज को इसमें वापस इंक्लूड करने की जरूरत है, इंडिया को भी इंक्लूड करने की जरूरत है। अब यहाँ पर this will be President Biden first visit Europe, ठीक है? यूरोप में पहली बार जा रहे हैं जब से वो प्रेसिडेंट बने जो बाइडन, और उन्होंने अपना मैसेज क्लियर कर दिया कि अमेरिका इज़ बैक. इसके अलावा वो नेटो कॉन्क्लेव में भी जाएँगे ब्रुसेल्स में, बिफोर इस कॉन्वर्सेशन विद रशियन, और उसके अलावा रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन से जेनेवा में दो दिन वहाँ पर भी मिलेंगे। बाइडन ने अर्लियर इससे पहले सबमिट की थी लीडर्स ऑफ क्वाड, जिसमें ऑस्ट्रेलिया, इंडिया, जापान और यूएसए, ठीक है? तो कैसे वैक्सीन प्रोडक्शन बढ़ाया जाए, कैसे बीजिंग को ट्रीट किया जाए, कैसे अलाइन की जाए उनकी पोजीशंस बीजिंग के टुवर्ड्स, ठीक है, ये सारी चीज़ें। Ahead of the G seven Biden ने ये भी अनाउंस किया है, जो बाइडन ने, कि वो वैक्सीनेट कर देंगे वर्ल्ड अगेंस्ट कोविड नाइन्टीन, जिसमें यूएस 500 मिलियन फाइजर बायोएनटेक डोजेस देगा, जिसमें नो स्ट्रिंग्स अटैच, कोई कंडीशन नहीं, सिर्फ 500 मिलियन डोनेट कर दिए। तो summit is also expected to announce 1 billion doses of Covid vaccine. जो जी सेवन कंट्रीज है वो भी 1 मिलियन डोजेस देंगे कोविड वैक्सीन की, जो मिडिल इनकम कंट्रीज है उनके लिए, और इनका कैंपेन है vaccinate the world by the end of 2022, ठीक है, 2022 तक सब लोगों को वैक्सीनेट कर दिया जाएगा, ये उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है, ऐसा उनका कहना है। अब what happened at the Biden Johnson meeting, तो बाइडन जॉनसन मीटिंग में जैसे मैंने आपको बताया था अटलांटिक चार्टर होगा, वो साइन होगा, तो two leader sign the new version of the ATA जो वो साइन किया। इसके अलावा वो रशिया और चाइना को कैसे कन्फ्रंट करेंगे, और चार्टर बेसिकली हम नया चार्टर किस बात पे फोकस करेगा, cyber attacks, COVID nineteen and its impact on the global economy. अब बाइडन और पुतिन की मीटिंग क्यों इंपॉर्टेंट है? US Russia relations are going through a rough patch. तो आपको पता है यूएस और रशिया के रिलेशंस अच्छे नहीं है। अगर ये मीटिंग होती है तो हो सकता है कि रिलेशंस में थोड़ा रिलैक्सेशन आए और उसके बाद इंडिया को बैलेंस करने के लिए आसान हो जाएगा कि वो यूएस और रशिया के बीच में बैलेंस कर सकता है अच्छे से। उसके बाद what's in it for India, तो इंडिया के लिए क्या है, तो इंडिया है, इंडिया पहले से कहता था कि रिफॉर्म्स होने चाहिए, तो अब जी सेवन में जैसे अगर जी सेवन को एक्सपेंड किया गया तो हाँ ये रिफॉर्म की तरफ एक कदम हम मान सकते हैं। With an assertive China around the corner, the US is calling all like-minded countries to partner in dealing with Beijing. ठीक है, अगर बाइडन और जॉनसन वर्क करेंगे towards a global alliance of ten to eleven countries तो इंपॉर्टेंट सिग्नल हो सकता है कि हाँ इंटरनेशनल फोरम में रिफॉर्म्स हो रहे हैं। एज इंडिया, अब इंडिया में वैक्सीन की कमी है तो जैसे वैक्सीन डोनेट हो रही है तो इंडिया में हेल्प हो सकती है। Last week US said that it will distribute vaccine to India. ठीक है, इंडिया को वैक्सीन भी डिस्ट्रीब्यूट करेगा तो इंडिया के लिए बेसिकली हेल्पफुल हो सकता है कि यूएस से भी वैक्सीन मिल जाएगी, कोवैक्स के थ्रू भी वैक्सीन मिल जाएगी। अब हम नेक्स्ट चलते हैं कि हेरिटेज ट्रीज क्या होते हैं। ठीक है, तो महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने बेसिकली ये बोला है कि वो अमेंडमेंट्स करेंगे Maharashtra urban areas protection and preservation of trees act 1975 और उसमें फिर से डिफाइन करेंगे कि कौन से हेरिटेज ट्रीज होते हैं, to introduce provisions for the protection of heritage trees. ठीक है, अब जिस ट्री की उम्र 50 साल या 50 साल से ज़्यादा होती है उसे हेरिटेज ट्री बोलते हैं। ठीक है, ये एक स्पेसिफिक स्पीसीज को बिलोंग करता है। एक्सपर्ट्स बिलीव करते हैं the state climate change department should also consider trees rarity. मतलब सिर्फ आप एज के बेसिस पे नहीं, ये भी देखो कि उसका हिस्टोरिकल कैसा है, रिलीजियस क्या है, मैथोलॉजिकल क्या इंपॉर्टेंस है, उसके बाद उसे हेरिटेज ट्री बुलाओ बुलाओ। तो local tree authority will have to ensure a tree census every five years. ठीक है, जो लोकल ट्री अथॉरिटी वो हर पाँच साल में सेंसस करती है कि कितने ट्रीज हैं, उसमें से कितने हेरिटेज ट्रीज हैं। अब एज ऑफ अ ट्री कैसे डिटरमाइन की जाती है, तो उसके लिए एक मेथड होता है जिसका नाम होता है डेंड्रोक्रोनोलॉजी, जिससे पता चलता है कि एज क्या है ट्री की। तो जो ट्री रिंग्स होते हैं उनकी डेटिंग करने के बाद पता चलता है ग्रोथ रिंग के अकॉर्डिंग कि इस ट्री की एज क्या होगी। तो रिंग्स ऑफ अ ट्री से उसे एज डिटरमाइन की जा सकती है, लेकिन ये प्रोसेस प्रोसेस थोड़ा इन्वेसिव होता है। To analyse the rings core samples are extracted using a borer. ठीक है, तो उसके कोर सैंपल्स निकालने पड़ते हैं बोरर से यूज करके। The hole is then seal to prevent disease. ठीक है, तो environment department in consultation with the, फिर वो गाइडलाइंस इसकी निकालते हैं। अब हेरिटेज ट्री इंपॉर्टेंट क्यों होता है, तो हेरिटेज ट्री जो होता है उसको स्पेशल प्रोटेक्शन दी जाती है। ठीक है, अगर किसी हेरिटेज ट्री को काटा तो उसके बाद कॉम्पनसेटरी प्लांटेशन भी उसके उससे ज़्यादा होगा। ठीक है, अगर करंट कॉम्पेंसेटरी प्लांटेशन रूल से जाओ तो एक सैपलिंग अगर कटेगी to be planted for each tree that is cut. ठीक है, मतलब एक सैपलिंग लगानी पड़ेगी अगर आपने एक पेड़ काटा है। लेकिन अगर ट्री अथॉरिटी की माने तो compensation ratio is one is to three. ठीक है, कि अगर आपने एक पेड़ काटा है हेरिटेज तो आपको तीन लगाने पड़ेंगे सैपलिंग्स। तो अमेंडमेंट के along it for example fifty two year old trees to be felled, the party felling the tree will have to plant fifty two trees as compensatory. ठीक है, with each compensatory tree at least six to eight feet high height. ठीक है, अब what is the economic value of a tree in case compensatory plantation is not possible. ठीक है, आप नहीं लगा सकते, पेड़ जगह नहीं है, आपने पेड़ काट दिया, फिर क्या होगा, तो ट्री को इस बात पे आपको कॉम्पनसेट करना पड़ेगा इकोनॉमिक वैल्यू में कि वो कितनी ऑक्सीजन दे रहा था। ठीक है, सिर्फ टिम्बर या वुड कॉस्ट पे नहीं, उसकी ऑक्सीजन की कॉस्ट पे भी डिटरमाइन होगा। तो in case compensatory plantation is not possible, the tree feller has to pay compensation for the economic value of the trees being felled. Well, the state government has not defined this. Experts say that the amount of oxygen that a tree releases into the environment should determine its economic value. तो महाराष्ट्र स्टेट ट्री अथॉरिटी ने बोला है कि वो ट्री कवर इंक्रीज करेंगे अर्बन एरियाज में लगभग तैंतीस परसेंट करने की कोशिश करेंगे। I hope आपको समझ आ गया होगा हेरिटेज ट्री क्या होता है। तो आप बस कुछ टर्मिनोलॉजीज याद रख सकते हैं, जैसे डेंड्रोक्रोनोलॉजी, हेरिटेज ट्री का यूज़ क्या होता है, बस। ठीक है, अब हम नेक्स्ट पेज में चलते हैं।
कोविड डेल्टा वेरिएंट जो है वो सिक्सटी परसेंट मोर ट्रांसमिसिबल है और वैक्सीन इफेक्ट को थोड़ा कम कर सकता है। तो ये एक पता चला है the delta variant of the COVID nineteen the variant of concern जो कि इंडिया में बहुत ज़्यादा देखा गया फ़र्स्ट आइडेंटिफाइड इन इंडिया लगभग सिक्सटी परसेंट ज़्यादा ट्रांसमिसिबल है then the alpha strain जो कि यूके में मिली थी और ये इफेक्टिवनेस वैक्सीन की भी कम कर देता है। जी सेवन कंट्रीज़ ने ये जो बोला है कि वो एक बिलियन डोजेस को डोनेट करेंगे, ये मैंने आपको बता दिया, जिसमें पाँच सौ million doses US president Joe Biden करेंगे और सौ मिलियन डोजेस ब्रिटेन करेगा। यहाँ पे है F D A plans to allow about ten million doses अब जो एफ़ डी ए है, वो अपने टेन मिलियन डोजेस को डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है यूएस और सेंड टू अदर कंट्रीज़ ठीक है? पर एक वार्निंग दी गई है कि रेगुलेटर्स गारंटी नहीं करेंगे कि वैक्सीन ठीक है नहीं है, क्योंकि बेसिकली ये पॉसिबल कंटामिनेशन की है कि हाँ इसमें हो सकता है कुछ कंटामिनेशन हो गया प्रोडक्शन में तो ऐसी कुछ साठ मिलियन वैक्सीन है। अब हम आगे चलते हैं। हज़ारास कहाँ की कम्युनिटी तो आपको याद रखना हज़ारास कहाँ की कम्युनिटी अफ़गानिस्तान की कम्युनिटी है। तो हज़ारास वहाँ की माइनॉरिटी कम्युनिटी है तो Afghanistan minority Hazara community warn that Hazaras fare will only get worse ठीक है तो आपको पता होना चाहिए अब कौन कौन रहते हैं अफ़गानिस्तान में तो इसके अलावा distinct from the other ethnic group such as Tajik Uzbek and the Pashtun majority and the religion ठीक है? तो जो हज़ाराज होते हैं वो शिया मुस्लिम्स होते हैं तो सुन्नी मुस्लिम्स उन्हें हेट करते हैं रेडिकल और इस्लामिक स्टेट ग्रुप उन्हें हेट करते हैं तो ये सारी दिक्कत है तो हज़ारा आपको पता होना चाहिए। तो उनके अगेंस्ट बहुत ज़्यादा एल सल्वाडोर मैंने आपको बता दिया एल सल्वाडोर पहला कंट्री था जिसने बिटकॉइन को अपनी लीगल करेंसी की तरह कर दिया है, ठीक है? कोविन प्लेटफॉर्म पे लीक हो गया तो IT minister ने बोला कि सर्ट को कि प्रोब करो कि कैसे डेटा लीक हो गया। तो a day after reports of an alleged leak of CoWIN database तो बेसिकली मीटी ने बोला है asked Indian computer emergency response team की इसमें इन्वेस्टिगेट करेगी कैसे ये लीक हो गया। I hope आपको NEWSPAPER समझ आया होगा। If you like the video then please like share and subscribe. Thank you and have a nice day.